एक बार एक व्यक्ति मुंबई के एक red light area में जाता है। red light area के एक कोठे में जा करके वहाँ पर क्या देखता है कि 20 लड़कियाँ उसके सामने खड़ी थी। 20 लड़कियों में से किसी एक को चुनने की उसके पास आज़ादी थी। वो बीसों लड़कियों में से एक एक को ध्यान से देखता है, देखता जाता है और जब एक लड़की पर उसकी नज़र पड़ती है तो वो क्या देखता है कि लड़की की नज़र उसको देखते ही नीचे झुक गई। लड़की की नज़र जब नीचे झुक गई तो वो लड़का जो था वो सशंकित हो जाता है। उसको लगता है कि मैंने इसको कहीं देखा है। फिर वो सोचने लगता है कि आखिरकार मैंने इसको कहाँ देखा है। उसके कपड़े ऐसे थे जिनको देख करके कि कोई भी व्यक्ति उत्तेजित हो सकता था। उसने उस लड़की को ऐसे कपड़ों में कभी नहीं देखा था। आखिरकार वो उसी लड़की को पसंद करता है और कमरे में जाता है। जब कमरे में जाके दोनों लोग एकांत में जाते हैं तब पता चलता है कि वो तो उसकी पत्नी है। अब वो लड़का हैरान और परेशान था कि आखिरकार उसकी पत्नी यहाँ पर कैसे पहुँची, कब पहुँची, कैसे पहुँची। लड़का काफी हैरान और परेशान था और आखिरकार उसने उस लड़की से, अपनी पत्नी से, अपनी धर्म पत्नी से जब उसकी सारी कहानी जानी तब उसने ऐसा कदम उठाया जिसकी तारीफ होने लगी। चारों तरफ लोग उसको सल्यूट करने लगे उस पति को। क्योंकि आजकल होता क्या है कि किसी भी लड़की की अगर थोड़ी सी भी गलती है तो उसको लोग माफ नहीं करते हैं। लड़के से चाहे जितनी बड़ी गलती हो जाए लोग माफ कर देते हैं। नमस्कार साथियों, आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये कर्नाटक से है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु का रहने वाला लड़का साहिल, साहिल बेंगलुरु में रहता था और वहीं पर उसकी जॉब लग जाती है बेंगलुरु में ही एक मल्टीनेशनल कंपनी में। उसकी काफ़ी अच्छी खासी सैलरी होती है। शादी को अभी दो ही महीने हुए थे। वो अपनी पत्नी को थोड़ा सा समझ ही पा रहा था, उससे ज़्यादा उसके पास समय नहीं था, ज़्यादा समय वो गुजार नहीं पाया कि उसकी कंपनी की तरफ से उसको एक असाइनमेंट मिलता है और उसको जाना होता है मुंबई। परेशान हो जाता है, लेकिन कंपनी का काम ही ऐसा होता है प्राइवेट कंपनीज का। अब उसको जाना था तो जाना था। इस ऐसा जब उसके पास ऑर्डर आता है कि असाइनमेंट में मुंबई जाना है तो वो अपने घर में सबको बता करके मुंबई को रवाना हो जाता है। मुंबई जाने के बाद अपनी पत्नी के पास फोन करता है। जब उसको समय मिलता है पत्नी उसके पास फोन करती है। पत्नी का नाम तान्या था। तान्या जब अपने पति साहिल से बात करती तो काफी खुश हो जाती और एक दिन इसी क्रम में जो साहिल होता है वो अपने पत्नी से कहता है, क्या तुम मुंबई देखना चाहोगी? तान्या जो होती है काफी खुश हो जाती है, कहती है कि हाँ मैंने फिल्मों में देखा है मुंबई और मेरी आ, मंशा थी, मेरी इच्छा थी कि मुंबई देखूं मैं एक दिन। तो क्या होता है कि साहिल उसको बताता है कि मैंने तुम्हारी टिकट करा दी है। सात अक्टूबर 2011 को उसकी टिकट थी, रिजर्वेशन था, बाई रेल उसको जाना था बेंगलोर से मुंबई, 1000 किलोमीटर का सफ़र, तकरीबन 918 किलोमीटर का सफ़र था वो, लगभग 1000 मान के चलिए। 1000 किलोमीटर का सफ़र उसको अकेले तय करना था।
घर वाले भी चिंतित थे और साहिल भी चिंतित था। काफ़ी एहतियात उसको समझाया जाता है, सुरक्षा की सारी चीज़ें उसको समझाई जाती हैं कि किसी से मिलना नहीं है, किसी से बोलना नहीं है, तुमको अपना जो है कॉल करते रहना है मेरे पास या अपने मम्मी पापा, अपने जिससे जब बोर हो जाओ तो सास ससुर के पास, सबके पास कॉल करते रहिए ताकि एक हज़ार किलोमीटर का सफ़र है, सब लोगों को जानकारी होती रहे। तान्या बिल्कुल सबको निश्चिंत करती है कि देखो मैं पढ़ी लिखी लड़की हूँ, मैं ऐसा ही करूँगी, मैं किसी से वहाँ बातचीत नहीं करूँगी और तुम व्यर्थ में चिंता करते हो और मैं सकुशल वहाँ पे पहुँच जाऊँगी मुंबई। ऐसा जब सब लोगों को ऐसा लगने लगता है कि हाँ तान्या पहुँच जाएगी, तो खैर सात अक्टूबर का दिन आता है, तान्या बैठ जाती है बेंगलोर से ट्रेन में। ट्रेन में जो उसकी सीट थी उसी के सामने सीट पर दो युवक भी बैठे थे। दोनों युवक एक दूसरे से बातें कर रहे थे, एक दूसरे का परिचय पूछ रहे थे। तान्या सामने वाली सीट पर बैठी थी, वो उनको देख रही थी और इधर उधर बाहर भी देख रही थी, उनकी तरफ ध्यान नहीं दे रही थी। वो दोनों युवक आपस में बात करते हैं, तुम कहाँ के रहने वाले हो, कहाँ जा रहे हो, कैसे क्या है। ऐसे करते करते सफर था एक हजार किलोमीटर का, तो बात होती रहती है। इसी बीच वो दोनों युवक जो होते हैं, तान्या की तरफ भी उनकी दृष्टि पड़ती है। तान्या उस समय अपने पति से अर्थात साहिल से बात कर रही थी। साहिल से बता रही थी कि मैं यहाँ पे बैठ गई हूँ। उसके बाद में उसने अपने सास ससुर को बताया, फिर अपने माता पिता को बताया, बार बार खिड़की के बाहर भी देख रही थी। काफी एक्साइटमेंट उसको हो रहा था। वो दोनों युवक उसकी हरकतें जब देखते हैं तो उससे पूछते हैं, बहन जी क्या पहली बार सफर कर रही हो ट्रेन में? तो वो लड़की कुछ ज्यादा नहीं बोलती, कहती पहली बार नहीं कर रही हूँ और मुझे मेरे पति के पास मुंबई जाना है। वो दोनों युवक कहते हैं, देखिए मैं हम भी मुंबई जा रहे हैं, अगर आपको कोई दिक्कत हो परेशान मत होइए, हम भी मुंबई जा रहे हैं, आपको कोई दिक्कत हो तो हमें बता देना। ऐसा वो दोनों लोग कहते हैं। तान्या उनकी तरफ ध्यान नहीं देती है। खैर आगे चल के धीरे धीरे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ किलोमीटर का सफर, बातें और होती रहती हैं। अब तान्या से कुछ ना कुछ वो भी बात करते हैं, तान्या भी कुछ उनसे बात करती है। तान्या बार बार बाहर भी देख रही थी, अपने पति से वीडियो कॉल पे बात कर रही थी, अपने पति को बार बार वहां के अब यहाँ पहुंच गई हूँ, यहाँ पहुंच गई हूँ, ऐसा बता रही थी। इसी बीच वो दोनों युवक जो कुछ अपने बैग में था वो निकालते हैं, खाते हैं, एक दूसरे को शेयर करते हैं। तान्या से भी पूछते हैं क्या तुम खाओगी? तान्या कहती मैं नहीं खाऊंगी। अब तान्या जब अपनी बैग से कोई चीजें निकालती खाने वाली, तो तान्या जब देखती है कि ये इन लोगों ने मुझको पूछा तो मेरा फर्ज बनता है इनसे पूछे। तान्या उनसे पूछती है, भाई साहब क्या तुम ये खाओगे? तो वो कहते हैं हाँ खाएंगे। वो दोनों खा लेते हैं। तान्या काफी होशियारी रख रही थी, उनकी चीजें नहीं खा रही थी, लेकिन ऐसा समय आ जाता है सौ, दो सौ, पाँच सौ किलोमीटर के बाद कि वो तान्या भी उनकी चीजें अब खाने लगी। जितना समझाया गया था घर में वो सारी चीजें मिट्टी हो गई और तान्या वहां व्यवहारिक अपना व्यवहार देखने लगी और उन लोगों ने उसको ऐसा विश्वास में लिया कि वो उनकी चीज़ें धीरे धीरे कहीं नमकीन खाई, फिर बाद में कुछ खाया कुछ खाया, ऐसे करके वो खा रही थी और उसको कोई इफ़ेक्ट मालूम नहीं दे रहा था। पहले उसने थोड़ी थोड़ी करके खाई, फिर वो ज़्यादा ज़्यादा खाने लगी। खैर उसके शरीर पर कोई ऐसी दिक्कत नहीं, कोई बेहोशी नहीं। तान्या को, <clears throat> को अब पूरा विश्वास हो चला था कि ये युवक बिल्कुल भले हैं। इसी क्रम में समय हो जाता है आ, करीब डेढ़ सौ किलोमीटर मुंबई बसता है। जब डेढ़ सौ किलोमीटर मुंबई बसता है तो वो दोनों जाते हैं चाय लेने। चाय लेने जाते हैं, तान्या से पूछते हैं क्या बहन जी आप चाय पियोगी? तान्या कहती मैं चाय नहीं पीती हूँ। वो बाहर जाते हैं दोनों युवक, तीन चाय लाते हैं, एक एक खुद लेते हैं, एक तान्या को कहते हैं तुम पी लो। तान्या अब तक काफी देर से उनके साथ खा पी रही थी। तान्या वो चाय पी लेती है। चाय पीते ही उसको बेहोशी छा जाती है। बेहोशी जब छा जाती है, तान्या बेहोश हो जाती है, उसको कुछ सुध बुद्ध नहीं रहती है। जब उसकी आंखें खुलती हैं थोड़ी देर में, तब वो देखती है कि वो ट्रेन में नहीं है, उस बोगी में नहीं है, बल्कि वो एक कार में है और कार बड़ी तेजी से जा रही है सड़क पर। तान्या हल्की सी आंखें खोलती है, उसको होश नहीं था, सुध बुध नहीं थी, हल्का सा उसको केवल एक आभास हो रहा था। आंखें खोलती है, पूछती कहाँ लिए जा रहे हो, तो उसको एक जोरदार तमाचा पड़ता है। वो लोग कहते हैं चुपचाप बैठी रहे वरना अभी तेरे साथ बहुत गलत होगा। तान्या को कोई कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तान्या कार में बैठी चली जा रही थी। दो युवक उसके जान पहचान वाले जो ट्रेन में सामने बैठे थे, एक युवक कोई अनजान जो गाड़ी चला रहा था। गाड़ी जा करके रुकती है मुंबई की red light area के उसी कोठे के सामने। उस कोठे की मालकिन जो सुनीता पुजारी, उसके सामने वो लोग उस लड़की को लेके जाते हैं। ले जाने का तरीका उनका ऐसा था, उन्होंने उस लड़की को ऐसे पकड़ा था जैसे वो उनके घर की है और बीमार है। इसी तरीके से उन्होंने उसको रेलवे स्टेशन से भी निकाला था कि ये बीमार है और हम इसको दवा इलाज के लिए लेके जा रहे हैं। उसको लेके जब गए कोठे पर तो सुनीता जो पुजारी है उसके साथ में उनकी बार्गेनिंग होने लगती है और पैंतालीस हजार रुपए में तान्या का सौदा करके वो दोनों युवक वहां से चले जाते हैं। तान्या काफी गिड़गिड़ाती है, उन युवकों से भी गिड़गिड़ाती है। वो युवक उसको ठोकर मार के वहां से निकल जाते हैं। अब तान्या के शरीर का शोषण होना था, तान्या को मजबूर किया जाता है। तान्या नानुकुर करती है, तान्या बहुत परेशान हो जाती है, एकदम विद्रोह करने लगती है। वो कहती है मुझको मेरे पति के पास जाना है। उसको बांध दिया जाता है कुर्सी में, उसका मुंह बांध दिया जाता है, खाने को कुछ नहीं दिया जाता है। एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन उसको तोड़ने की कोशिश हो रही थी, तान्या टूट नहीं रही थी। उसको पता था कि मेरा पति यही मुंबई में है। काफी कोशिश कर रहे थे, कोठे के जो लोग थे उसको मार रहे थे, पीट रहे थे, लेकिन तान्या टूटने का नाम नहीं ले रही थी। पंद्रह दिन हो जाते हैं। उधर उसका जो पति था साहिल, वो काफी परेशान। उसका जब स्टेशन आया, जब वो रिसीव करने गया अपनी पत्नी तान्या को, तो वो वहां उतरी नहीं। अब वो काफी परेशान हो गया, फोन मिलाया तो फोन भी नहीं मिला।
अब वो इधर उधर ढूँढने लगता है, बेंगलोर में जाता है, सीसीटीवी चेक करवाता है, वहाँ पता चलता हाँ तान्या रेलवे ट्रेन में बैठी थी, वहाँ से श्योर हो गया। अब उसको पता नहीं चल पा रहा था। धीरे धीरे पंद्रह दिन जब हो गए, उसको भी उम्मीद नहीं रही। इधर उधर उसने रिपोर्ट भी दर्ज करा दी थी थाने में कि मेरी जीआरपी में भी करा दी थी, थाने में भी करा दी थी कि मेरी पत्नी जो कि सात अक्टूबर को ट्रेन में बैठी थी और वो नहीं मिली, यहाँ पर मुंबई में फला फला स्टेशन पर उतरना था उसको और वो वहाँ पर नहीं उतरी, उसके साथ में क्या हुआ? पुलिस वाले रिपोर्ट तो दर्ज कर लिए, उनकी जैसी जांच चल रही थी वैसी चल रही थी। पंद्रह दिन के बाद आखिरकार तान्या उस कोठे में वहां पर मारपीट प्रताड़ना से भूखी प्यासी रहकर जो जंग कर रही थी वो टूट जाती है। अब जब टूट जाती है तो उसी तरीके के कपड़े वो पहन लेती है। पहन करके कपड़े ऐसे कपड़े थे वो जिनको देख करके कोई भी नॉर्मल इंसान उत्तेजित हो जाए। अब उसको कोठे में वैसे ही कपड़े पहनने थे, वो वही कपड़े पहन के खड़ी हो जाती है। एक युवक आता है जो कस्टमर था, ग्राहक था, वो आया और उसने उन जो 20 लड़कियां थी, पहले 19 थी, तान्या के जाने पर वहां 20 हो गई। वो 19 लड़कियों में उसी लड़की को पसंद करता है। तान्या अभी नई लड़की थी, उसको देख करके वो उसी को पसंद करके कमरे में ले जाता है। कमरे में सिटकनी जो बंद करता है, तान्या उसके सामने खूब तेज तेज रोने लगती है, दहाड़े मार के ऐसा रो रही थी कि बाहर आवाज न जाए। वो उसके पैर पकड़ लेती, उससे कहती है मेरी मदद कीजिए। वैसे तो कोठे पर आने वाले ग्राहक जो होते हैं वो कैसे होते हैं आपको पता है, लेकिन वो ग्राहक कुछ दूसरे ही किस्म का था, या ये समझिए भगवान का भेजा हुआ था। वो तान्या से पूछता है क्या बात है, बताओ कैसे तुम्हारी मदद करूं। तो तान्या कहती है मेरे पति से बात करा दीजिए, मेरा पति यहीं मुंबई में है, मैं ऐसे ऐसे आई थी, दो युवकों ने मुझको ऐसे ऐसे फंसाया और यहाँ पे बेच गए। वो युवक उनकी उसकी मदद करने को तैयार हो जाता है। जो युवक था वो फोन करता है उसके पति साहिल के पास। साहिल काफी दिनों से अपनी पत्नी का इंतजार कर रहा था, उसके कॉल का इंतजार कर रहा था। एक कॉल आई अनजान नंबर से, जब फोन रिसीव करता है तो आवाज आती है उधर से, मैं तान्या बोल रही हूँ। साहिल पूछता है तुम कैसी हो, कहाँ हो? वो कहती मुझे नहीं पता मैं कहाँ हूँ, मुझको मेरी सीट के सामने जो दो युवक बैठे थे उन्होंने पहले विश्वास में लिया, फिर मुझको चाय पिला करके बेहोश करके यहाँ पे बेच गए हैं, मुझे नहीं पता कौन से कोठे में हूँ, यहाँ पर ये ये काम होता है। वो युवक जो होता है, जो कस्टमर बन के आया था, वो साहिल को उस कोठे का पता बता देता है। साहिल पहुंच जाता है उस कोठे पर। साहिल ने पहले सोचा कि पुलिस को सूचना करें, लेकिन वो समझता है कि शायद कहीं ऐसा ना हो कि वो उसको भगा दें या उसको कहीं छिपा दें, बाद में न मिले। तो साहिल होशियारी करता है और कोठे पर ग्राहक बन के पहुंच जाता है। ग्राहक बन के जब पहुंचता है तो वहां पे जो लड़कियां थी, अब उसको अपनी पत्नी की तलाश करनी थी तान्या की, तो सारी लड़कियों को रिजेक्ट करने लगता है। तो कोठे की जो मालकिन होती सुनीता पुजारी कहती है उस नई लड़की को लेके आओ, शायद ये इसको पसंद आ जाए। तो अब उसके सामने वही लड़की आ जाती है जो तान्या होती है। तान्या को देखता है, कमरे में ले जाता है, वहां पे बातें होती हैं। अब दोनों एक दूसरे की आप बीती सुनते हैं। तान्या को अपनी गलती का एहसास हो जाता है कि मुझको चाय नहीं पीनी थी उन युवकों से।
खैर, साहिल जो होता है वो दिमाग लगाता है, सोच रहा था अब क्या करें, यहाँ से कैसे बाहर निकले, निकलने में तो बड़ी दिक्कत है, ये लोग पकड़ लेंगे, मारेंगे पीटेंगे भी, बाहर भी नहीं जाने देंगे और जान का भी खतरा है। साहिल फोन करता है डायल हंड्रेड पे पुलिस कंट्रोल रूम में। जब वो फोन करता है पूरी बात बताता है। मुंबई पुलिस काफ़ी मुस्तैदी से और काफ़ी उन्होंने अच्छा काम किया, उनको भी एक सैल्यूट करना चाहिए। काफ़ी बड़ी काफ़ी भारी संख्या में फोर्स लेके आते हैं, कोठे को चारों ओर से घेर लेते हैं। घेरने के बाद में अंदर आते हैं पुलिस वाले और कमरे में साहिल और तान्या मिल जाते हैं उनको। साहिल तान्या जब मिल जाते हैं, पुलिस वाले सुनीता पुजारी और एक रहीदा बेगम और दो अन्य युवकों को वहां पे हिरासत में लेते हैं। उन युवकों, उन चार लोगों की मदद से वो दो युवकों को भी तलाश कर लेते हैं जिन्होंने सुनीता को ट्रेन से ला करके इस कोठे में बेचा था। वो दलाल थे और वो रेलवे स्टेशन और बस स्टेशन पर ऐसी ही लड़कियों की तलाश करते थे जो अकेली हों, अकेली सफर पे जा रही हों और देखने में सुंदर हो। उनकी दो ही प्रायोरिटी थी कि अकेली महिला हो, सफर कर रही हो और देखने में सुंदर हो। वो उसी को निशाना बनाते थे और निशाना बना करके अगर सफल हो जाते थे तो वो उसको ला करके कोठे पर बेचा करते थे। उस कोठे पर तमाम ऐसी लड़कियां थीं जो पुलिस जब आती है तो उनके साथ अपनी आप बीती बताती हैं और अपने अपने उस नरक से वो मुक्ति पाकर अपने अपने गंतव्य की ओर जाती हैं। कहानी सुनाने का मतलब किसी को हैरान परेशान करना नहीं है। इस कहानी का मतलब इतना ही है कि कहीं भी जाएं, सफ़र करें तो काफ़ी होशियारी से करें। आदमी जब केचुली के अंदर होता है, ऐसे आपसे बात करेगा, आपको लगेगा मेरा भाई है, मेरा बिल्कुल बहुत घनिष्ठ सगा है। आजकल ऐसा ही हो रहा है, लोग फेसबुक के माध्यम से अपने दोस्त बना रहे हैं, कहीं इंस्टाग्राम पर दोस्त बना ले रहे हैं, बाद में पता चलता है वो तो उनके साथ में ऐसा ऐसा करके भाग गया, गलत काम करके भाग गया। तो लोगों के कई रूप हैं, उनको पहचानें, होशियार रहें, अपने परिवार को सुरक्षित रखें, उसको साथ लेकर के चलें और ज़्यादा इधर उधर सफ़र करें तो बहुत होशियारी से करें। वीडियो आपको कैसा लगा एक कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.